Welcome to computer class. आज की क्लास में हम आपका chapter number five hardware and software में सॉफ्टवेयर को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हार्डवेयर मैंने आपको पीछे की ऑनलाइन क्लास और वीडियो में समझा दिया था। आज हम सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ेंगे। सॉफ्टवेयर क्या होता है और इसके कितने टाइप्स होते हैं। सॉफ्टवेयर वो चीज़ें होती हैं जो हमारे Computer को कंप्लीट करती हैं, मतलब हमारे Computer में हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर दोनों की ज़रूरत होती है। हार्डवेयर मैंने आपको समझा दिया था कि वो चीज़ें, हार्डवेयर वो चीज़ें होती हैं जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, तोड़ मरोड़ सकते हैं। इसी के ही अपोजिट सॉफ्टवेयर Computer से रिलेटेड वो चीज़ें होती हैं जो हमारे Computer के अंदर होती हैं, जिन्हें हम ना तो छू सकते हैं और ना ही उन्हें तोड़ मरोड़ सकते हैं। वो होते हैं आपकी सॉफ्टवेयर। यहाँ पर आपके पास सॉफ्टवेयर के दो टाइप्स दिए हैं, application software and system software. सबसे पहले हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को डिस्कस कर लेते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमें किसी स्पेसिफिक टास्क को, किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए हेल्प करते हैं। मान लीजिए जैसे अब हम गूगल मीट पे क्लासेस लेते हैं, अगर आपके फ़ोन में गूगल मीट ही ना हो तो आप ऑनलाइन क्लासेस नहीं लगा पाओगे, क्योंकि मैम ऑनलाइन क्लासेस में गूगल मीट के द्वारा आपको पढ़ाती हैं। अगर आपके फ़ोन में गूगल मीट ही ना हो तो आप वो काम कर ही नहीं सकते। इसी तरह वो क्या है, मतलब गूगल मीट क्या है आपकी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, क्योंकि आपको क्लासेस ज्वाइन करने के लिए गूगल मीट को इंस्टॉल करना ही होगा। वो है आपके एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए हम अपने डिवाइस में इंस्टॉल करते हैं। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस भी दिए हुए हैं, आप इसे खुद पढ़ेंगे। सिस्टम सॉफ्टवेयर आपके पास क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर हमारे Computer को ऑपरेट करने के लिए, हमारे Computer को स्टार्ट करने के लिए ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। इन्हें हम ऑपरेटिंग सिस्टम भी कहते हैं। मान लीजिए आपका फ़ोन अगर ऑन ही ना हो, जब आप न्यू फ़ोन ख़रीदते हैं तो आप वो आप ऑन करते हैं तो उसमें क्या होता है, पहले से आपने तो कोई चीज़ इंस्टॉल नहीं की है, पर जो उसमें चीज़ें होती हैं वो क्या है आपकी सिस्टम सॉफ्टवेयर। वो क्या है आपकी सिस्टम सॉफ्टवेयर। वो चीज़ें आपकी Computer को, आपके फ़ोन को ऑन करने के लिए ही बहुत ज़रूरी हैं, वो है आपकी सिस्टम सॉफ्टवेयर। मतलब वो चीज़ें जो आपके Computer को स्टार्ट करने के लिए, आपके Computer को शुरू करने के लिए ज़रूरी होती हैं, वो होती हैं आपकी सिस्टम सॉफ्टवेयर। और वो एप्लीकेशन या वो सॉफ्टवेयर जो आपके किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए हम इंस्टॉल करते हैं, उसे कहते हैं हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसके बाद आपके पास हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर में डिफरेंस भी दिया है पेज नंबर थर्टी पर, जो मैं आपको क्वेश्चन आंसर के साथ करवाऊंगी। डायग्राम में अच्छे से हम एक्सप्लेन करके उसे समझेंगे। आज की क्लास में आपके लिए इतना ही। आप हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर को अच्छे से समझें। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे मैसेज या कॉल या फिर ऑनलाइन क्लासेस में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आज की क्लास में आपके लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.